जानलेवा संघर्ष, कम मतदान और विपक्ष के बहिष्कार के बीच Bangladesh में हुए आम चुनाव में सत्तारूढ़ Awami League ने दो तिहाई बहुमत के साथ जीत हासिल कर ली है। प्रधानमंत्री शेख हसीना द्वारा चुनाव कराने के लिए एक निष्पक्ष सरकार के गठन की विपक्ष की मांग ठुकराए जाने के बाद पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया के नेतृत्व वाले मुख्य विपक्षी दल बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी ने चुनाव का बहिष्कार किया था। विपक्ष की गैर मौजूदगी के चलते चुनाव की वैधता पर सवाल खड़े हुए हैं और हसीना की जीत का महत्व बेहद कम हो जाते हैं। दरअसल Bangladesh में आम चुनाव अक्सर कार्यवाहक सरकारों की निगरानी में होते आए हैं। हालाँकि ये मुद्दा हमेशा विवादों के घेरे में रहा है। साल उन्नीस सौ छियानवे में मौजूदा सत्ताधारी पार्टी Awami League ने चुनाव का बहिष्कार किया था, जबकि साल 2007 में मौजूदा विपक्षी पार्टी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की नेता खालिदा जिया ने भी इस व्यवस्था को बदलने की कोशिश की थी। Bangladesh में राजनीतिक स्थायित्व एक प्रमुख मुद्दा रहा है, जहां चुनावी परिदृश्य में हड़ताल और हिंसा आम बात है। पिछले साल देश की प्रमुख इस्लामी पार्टी जमात इस्लामी के एक नेता अब्दुल कादिर मुल्ला को फांसी दे दी गई थी। उन्हें वर्ष 1971 में युद्ध अपराधों का दोषी पाया गया था। उनकी मौत की सजा पर तीखे मतभेद उभरे, जो पूरे देश में हिंसक झड़पों में बदल गए। जमात इस्लामी जिया की बीएनपी गठबंधन का एक प्रमुख सहयोगी दल है। ऐसे में विपक्ष की बात न मानकर शेख हसीना ने सत्ता में अपनी पकड़ मजबूत बनाने की सिर्फ कोशिश ही नहीं, बल्कि एक पुरानी परंपरा से निकलने का प्रयास भी किया है। लेकिन विपक्ष के बहिष्कार ने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उनकी छवि को धूमिल कर दिया है। अमेरिका और यूरोपीय यूनियन द्वारा चुनाव प्रक्रिया की निगरानी के लिए अपने पर्यवेक्षक न भेजने से इन आशंकाओं को और भी बल मिलता है। विपक्ष के तेवर देखकर यही अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिलहाल Bangladesh में जारी राजनीतिक गतिरोध पर जल्दी विराम लगने वाला नहीं है। Bureau report, DD news.